हेलो फ्रेंड्स मैं स्टूडेंट इस वीडियो में हम लोग diploma in pharmacy first year के subject human anatomy and physiology के एक Model Question Paper के बारे में बात करेंगे। इसको हम लोगों ने फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के लेटेस्ट सिलेबस और एग्जामिनेशन पैटर्न पे प्रिपेयर किया है। तो आप इंडिया में किसी भी यूनिवर्सिटी या बोर्ड में diploma in pharmacy first year के स्टूडेंट हैं, आपको पेपर कुछ इसी पैटर्न में देखने को मिलेगा। इसमें हम लोगों ने उन क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और रिपीटेडली एग्जाम में पूछे जाते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर महंताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग subject human anatomy and physiology को देखें तो इसका एक जो Model Question Paper है जो कि Model Question Paper-1 था, उसको हम लोग इस चैनल पे पहले ही अपलोड कर चुके हैं। ये इसका हमारा Model Question Paper-2 है। तो आज हम लोग जिन क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे उनको भी एग्जाम में जाने से पहले आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा और इसका जो Model Question Paper-1 है उसमें भी जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उनको भी एग्जाम में जाने से पहले आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। तो ये इसको हम लोगों ने फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया के लेटेस्ट एग्जामिनेशन पैटर्न पे प्रिपेयर किया है। तो ये जो क्वेश्चन पेपर है इसको सॉल्व करने के लिए टोटल तीन घंटे का टाइम आपको दिया जाता है और पेपर टोटल आपका अस्सी नंबर का होता है। पेपर आपको तीन सेक्शंस में यहाँ पे डिवाइडेड देखने को मिलेगा। जो सेक्शन जो पार्ट ए है उसमें आपको टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन दिए गए होंगे, हर एक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। उसके बाद में अगर हम लोग पार्ट बी को देखें तो इसमें हमें शॉर्ट आंसर टाइप जो क्वेश्चन हैं आपको वो देखने को मिलेंगे। टोटल ग्यारह क्वेश्चन दिए गए होंगे जिनमें से कोई दस को आपको सॉल्व करना होगा और हर एक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का होगा। उसके बाद में जो पार्ट सी है वहाँ पे आपको जो क्वेश्चन है वो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होंगे। टोटल सात क्वेश्चन दिए गए होंगे जिनमें से कोई छः आपको सॉल्व करने होंगे और हर एक क्वेश्चन यहाँ पे पाँच नंबर का होगा। तो इस तरीके से जो पेपर है वो आपको तीन पार्ट में डिवाइडेड देखने को मिलेगा। तो आइए हम लोग हर एक पार्ट में जो आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ पे देख लेते हैं और साथ-साथ में इनके आंसर्स को भी हम लोग थोड़ा बहुत डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग पार्ट ए को देखें तो जो हमारा पार्ट ए है उसमें टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं, कोई भी ऑप्शन नहीं होता है। हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने पे आपको एक नंबर मिलते हैं। तो ये पार्ट ए हमारा टोटल ट्वेंटी नंबर का होता है। इसमें आपको वन वर्ड जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पे हो सकते हैं, जो आपके फिल इन the blanks वगैरह हैं वो आपको इसमें देखने को मिल सकते हैं और एमसीक्यू वगैरह इसके अंदर इंक्लूडेड होते हैं। तो आइए जो पार्ट ए है उसके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको देख लें। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा ये है name three layers of heart. हमें हार्ट की जो तीन लेयर्स हैं उनके नाम आपको सिंपली यहाँ पे राइट डाउन करना है। तो अगर हम लोग आसान तरीके से बात करें तो जो हमारा हार्ट है उसमें तीन लेयर होती हैं और जो हमारी पहली लेयर है वो एपिकार्डियम कहलाती है, दूसरी लेयर को हम लोग बोलते हैं मायोकार्डियम और जो तीसरी लेयर है वो इंडोकार्डियम कहलाती है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। अब अगर हम लोग जो अगला क्वेश्चन है उसको देखें, वो क्या है, the blood vessel which carry deoxygenated blood from the heart to जो है लंग्स is, हमारा वो कौन सी ब्लड वेसल है जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हार्ट से हमें लंग्स तक लेके जाते हुए देखने को मिलती है। तो अगर आपको आंसर पता है तो इस वीडियो को यहीं पे पॉज कीजिए और कमेंट बॉक्स में आंसर प्रोवाइड करिए। तो अगर हम लोग इसका जो करेक्ट आंसर है उसको देखें तो बेसिकली जो हमारी पल्मोनरी आर्टरीज होती हैं वो हमारे हार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को हमें लंग्स तक लेके जाते हुए देखने को मिलती हैं। तो आंसर एक बार फिर से नोट कर लीजिए, पल्मोनरी आर्टरीज। तो आइए अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा द राइट लंग हैज़, उसके बाद blank while the left lung has blank lobes. तो आपको ये बताना है कि जो राइट लंग है उसमें कितने लोब होते हैं और जो लेफ्ट लंग है उसमें हमें कितने लोब्स देखने को मिलते हैं। तो अगर अगेन आपको इसका आंसर पता है तो वीडियो को पॉज कीजिए और कमेंट बॉक्स में आंसर को प्रोवाइड करिए। तो अगर हम लोग इसके करेक्ट आंसर को देखें तो जो हमारा राइट लंग होता है उसमें हमें तीन लोब देखने को मिलते हैं, पहला अपर, दूसरा हमारा मिडिल और तीसरा लोअर लोब। और उसके बाद में अगर हम लोग लेफ्ट लंग के बारे में बात करते हैं तो इसमें टोटल दो लोब होते हैं, एक अपर लोब होता है और एक लोअर लोब होता है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। आइए अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा the intrinsic factor is necessary for absorption of. तो हमारा वो कौन सा सब्सटेंस है जिसके लिए इंट्रिंसिक फैक्टर एब्जॉर्प्शन के लिए आवश्यक होता है। तो अगर हम लोग इसके आंसर को देखें तो बेसिकली हमारा जो विटामिन बी ट्वेल्व है उसके एब्जॉर्प्शन के लिए इंट्रिंसिक फैक्टर यहाँ पे काफ़ी नेसेसरी होता है, क्योंकि जब तक इंट्रिंसिक फैक्टर नहीं होगा हमारा विटामिन बी ट्वेल्व हमें एब्जॉर्ब होते हुए देखने को नहीं मिलेगा। आइए अगले क्वेश्चन को देखें, इसका आंसर तो क्लियर हो गया होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा blank is the hormone secreted by the testis. Testis के द्वारा कौन सा हार्मोन सिक्रीट होता है उसका नाम आपको सिंपली यहाँ पे फिल करना है। तो अगर हम लोग आसान तरीके से देखें तो जो टेस्टिस है उससे हमें एक हार्मोन जो कि टेस्टोस्टेरोन कहलाता है वो हमें सिक्रीट होते हुए देखने को मिलता है। तो इसको, इसके आंसर को लिख लीजिए, testosterone is hormone secreted by the testis. तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा name the bones involve in the elbow joint. हमारे एल्बो जॉइंट में वो कौन-कौन सी बोन्स, बोन्स हैं जो कि उसमें हमें देखने को मिलती हैं, इन्वॉल्व होती हैं। तो हम लोग यहाँ पे आसान तरीके से कह सकते हैं कि बेसिकली तीन बोन्स होती हैं। एक हमारा जो ह्यूमरस बोन है वो कहलाती है, दूसरी जो उल्ना बोन है वो कहलाती है, तीसरी रेडियस बोन है। और ये तीनों कंबाइंड होके हमें जो एल्बो है उसको फॉर्म करते हुए देखने को मिलती हैं। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। अब आइए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ये है सेवन। तो ये क्वेश्चन क्या है, the neurotransmitter released at the neuromuscular junction. ये जो हमारे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन होता है वहाँ पे जो न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होता है वो कौन सा होता है। तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो अगेन वीडियो को पॉज कीजिए और कमेंट बॉक्स में आंसर प्रोवाइड करिए। तो अगर इसके करेक्ट आंसर को देखें तो जो हमारा एसिटाइल कोलिन होता है, जिसको हम लोग ए सी एस से भी रिप्रेजेंट करते हैं, वो हमारा जो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन है वहाँ पे हमें एज ए न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होते हुए देखने को मिलता है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अ, हमारा अगला क्वेश्चन है, ये है हमारा, अ, ये क्वेश्चन है the peripheral nervous system consist of blank pair of cranial nerves and blank pair of the spinal nerve. तो जो हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होता है, पीएनएस होता है, उसमें हमें कितने पेयर ऑफ क्रेनियल नर्व्स देखने को मिलती हैं और कितने पेयर ऑफ स्पाइनल नर्व्स हमें इसमें देखने को मिलती हैं। तो हम लोग आसान तरीके से आंसर कर सकते हैं कि जो हमारी यहाँ पे होता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पीएनएस है, उसमें हमें जो 11 पेयर ऑफ क्रेनियल जो नर्व्स हैं वो देखने को मिलती हैं, टोटल 12 होती हैं। लेकिन यहाँ पे हमें ये जो सिस्टम है उसमें केवल जो हमारा 11 पेयर ऑफ क्रेनियल नर्व्स देखने को मिलती हैं और यहाँ पे 30 जो, अ, यहाँ पे 31 पेयर ऑफ जो स्पाइनल नर्व्स हैं वो हमें इसमें इन्वॉल्व देखने को मिलती हैं। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, ये है name cranial nerves responsible for equilibrium and hearing. वो कौन सी क्रेनियल नर्व है जो कि इक्विलिब्रियम और हियरिंग के लिए हमें रिस्पॉन्सिबल देखने को मिलती है। तो अ, अगर आपको इसका आंसर पता है तो अगेन वीडियो को पॉज कीजिए और कमेंट बॉक्स में आंसर प्रोवाइड करिए। तो आइए मैं अगर आंसर को बताऊं तो इसका आंसर क्या है, वेस्टिबुलोकॉक्लियर नर्व। तो जो हमारी वेस्टिबुलोकॉक्लियर जो हमारी नर्व होती है, जो कि एक प्रकार की क्रेनियल नर्व है, वो इक्विलिब्रियम और हियरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो इस तरीके से आप इसका भी आंसर कर सकते हैं। आप चाहिए तो कहीं पे लिख लीजिए वेस्टिबुलोकॉक्लियर नर्व। तो आइए अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Question number 10, in which part of the female reproductive system fertilization of ovum take place. Female reproductive system में ओवम का फर्टिलाइजेशन किस प्लेस पे होता है। तो अगर अगेन आपको आंसर पता है तो वीडियो को पॉज कीजिए और कमेंट बॉक्स में आंसर प्रोवाइड करिए। तो अगर इसके करेक्ट आंसर को देखें तो जो हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसमें जो फलोपियन ट्यूब होता है वहाँ पे हमें ओवम का फर्टिलाइजेशन होते हुए देखने को मिलता है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर कर सकते हैं। अब आइए हम लोग अगर जो अगला क्वेश्चन है उसको देखें तो ये हमारा एमसीक्यू वाला क्वेश्चन है। इसको, अ, अगर देखें the study of physical structure of body is, option है anatomy, physiology, histology and cytology. तो अगर हमें अपने बॉडी का जो फिजिकल स्ट्रक-, अ, अ, अगर जो फिजिकल स्ट्रक्चर है उसकी जब स्टडी करते हैं तो उसको हम लोग सिंपली एनाटॉमी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा नंबर 1 एनाटॉमी। तो I think इसका आंसर आपको क्लियर हो गया होगा। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं, question number 12, the term medial means. तो जब भी हम लोग अपने बॉडी की जो एनाटॉमिकल स्टडी करते हैं तो वहाँ पे एक शब्द आता है मीडियल, इसका क्या मतलब होता है? तो इसके ऑप्शन, अ, क्या है? ये, अ, पहला ऑप्शन है away from the surface of the body, दूसरा ऑप्शन है नियर टू हेड, तीसरा ऑप्शन है अवे फ्रॉम द हेड और, अ, चौथा ऑप्शन है नियर टू मिड लाइन। तो अगर हम लोग, अ, मीडियल के बारे में बात करते हैं तो इसको, अ, इसका करेक्ट आंसर है number 4, near to mid line. तो हमारा, अ, जो भी हमारे ऑर्गन या पार्ट हमारी बॉडी की मिड लाइन के पास में होते हैं उसको हम लोग जो मीडियल है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Which of the following is not a connective tissue, इनमें से कौन सा कनेक्टिव टिश्यू नहीं होता है? तो अगर आपको इसका आंसर पता है तो इस वीडियो को पॉज कीजिए और कमेंट बॉक्स में आंसर प्रोवाइड करिए। तो अगर हम लोग सिंपली देखें तो जो हमारा एडिपोज टिश्यू है ये भी एक प्रकार के कनेक्टिव टिश्यू होते हैं। बोन भी हमारा जो कनेक्टिव टिश्यू है वो यहाँ पे कहलाता है और ब्लड भी हमारा एक प्रकार का कनेक्टिव टिश्यू ही होता है। लेकिन जो हमारी कार्डियक मसल है वो कनेक्टिव टिश्यू नहीं होती हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा that is the, uh, option number 3, cardiac muscles. अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Question number 14, the exchanges of, uh, gases between the lungs is called. तो एयर और लंग्स के बीच में जब गैसेस का एक्सचेंज होता है तो उस प्रोसेस को हम लोग आखिर क्या बोलते हैं? ऑप्शन है हमारे इंटरनल रेस्पायरेशन, दूसरा ऑप्शन है सेलुलर रेस्पायरेशन, तीसरा ऑप्शन है एक्सटर्नल रेस्पायरेशन और चौथा ऑप्शन है ब्रोंकोडाइलेशन। तो अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो इस वीडियो को यहीं पे पॉज कीजिए और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करिए। तो अगर हम लोग इसके करेक्ट आंसर को देखें तो जब एयर और लंग्स के बीच में गैसेस का एक्सचेंज होता है तो उस प्रोसेस को हम लोग एक्सटर्नल रेस्पायरेशन के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर 3, एक्सटर्नल रेस्पायरेशन। उसके बाद में अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा organ of Corti is help in. तो जो ऑर्गन ऑफ कॉर्टी है वो बेसिकली किस चीज़ में हेल्प करता है? ऑप्शन है बैलेंसिंग, दूसरा ऑप्शन है हियरिंग, तीसरा ऑप्शन है विजन और चै-, चौथा ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। तो अगर हम लोग ऑर्गन ऑफ कोर्टी के बारे में बात करते हैं तो ये बेसिकली हम लोग को हियरिंग में हेल्प करता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर 2, हियरिंग। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा taste cells on the tongues that receive the stimulation of taste are. तो हमारी टंग्स के ऊपर वो कौन सी टेस्ट सेल्स होती हैं जो कि टेस्ट के स्टिमुलेशन को रिसीव करती हैं। ऑप्शन है हमारा, पहला ऑप्शन है ऑलफैक्ट्री रिसेप्टर, दूसरा है गस्टेटरी, अ, रिसेप्टर, तीसरा है हमारे बैरो जो रिसेप्टर्स और ती-, अ, चौथा है फोटो रिसेप्टर्स। तो अगर हम लोग सिंपली बात करें कि हमारे जो टंग्स हैं उनके ऊपर वो कौन सी सेल्स होती हैं जो कि टेस्ट के स्टिमुलेशन को रिसीव करती हैं, उनको हम लोग बेसिकली गैस्टेटरी रिसेप्टर के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा गस्टेटरी रिसेप्टर, ऑप्शन नंबर 2। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन को अगर हम लोग देखें, तो अगला क्वेश्चन है हमारा blank focuses light in the retina. इनमें से कौन सा रेटिना पे हमें लाइट फोकस करते हुए देखने को मिलता है? पहला ऑप्शन है स्केलरा, दूसरा ऑप्शन है आइरिस, तीसरा ऑप्शन है कॉर्निया और चौथा ऑप्शन है सिलियरी मसल्स। तो अगर हम लोग इस यहाँ पे करेक्ट आंसर को देखें तो बेसिकली जो हमारा कॉर्निया है वो हमें लाइट को रेटिना पे फोकस करते हुए देखने को मिलता है। तो करेक्ट आंसर होगा नंबर थ्री कॉर्निया। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। ये क्या है? Following is an example of the hinge joint. तो इनमें से कौन सा हमारे हिंग जॉइंट का एग्जाम्पल है? ऑप्शन है शोल्डर जॉइंट, दूसरा ऑप्शन है हिप जॉइंट, तीसरा है नी जॉइंट और चौथा है all joint in the body. तो अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो जो हमारे हिंग जॉइंट है उसका इनमें से जो एग्जाम्पल है वो नी जॉइंट है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। That is the option number three, knee joint is an example of the hinge joint. तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का आंसर भी यहाँ पे कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, question number 19, the functional unit of the contractile system in striated muscles is known as. तो स्ट्रेटेड जो मसल्स हैं उसमें हमारा जो कॉन्ट्रैक्टाइल सिस्टम है उसकी फंक्शनल यूनिट क्या होती है? तो यहाँ पे अगर हम लोग स्पेस पे बात करते हैं तो जो हमारा सैक्रोमर्स होते हैं वो बेसिकली यहाँ पे हमारा जो कॉन्ट्रैक्टाइल सिस्टम है उसकी फंक्शनल यूनिट होते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा answer number three, that is called the, ये हमारे सैक्रोमर्स होते हैं। उस तरीके से आप, इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर कर सकते हैं। इस पार्ट के लास्ट, लास्ट क्वेश्चन को देखें तो वो क्या है, the reasons why the right kidney is slightly lower than the left kidney. वो कौन सा रीजन है जिसके कारण हमें जो राइट किडनी है वो थोड़ा सा जो हमारी है लेफ्ट किडनी उसके अपेक्षा थोड़ा सा नीचे देखने को मिलती है। तो अगर हम लोग यहाँ पे सिंपली बात करते हैं तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ये है considerable space occupied by the liver in right side. तो जो हमारा लीवर है वो हमारा जो राइट साइड है वहाँ पे हमें थोड़ा ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करते हुए देखने को मिलता है, जिसके कारण की जो हमारी राइट किडनी है वो हमें थोड़ा सा नीचे की ओर वहाँ पे देखने को मिलती है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। अब आइए हम लोग पार्ट बी में आ जाते हैं। पार्ट बी को अगर देखें तो इसमें टोटल ग्यारह क्वेश्चन दिए गए होते हैं, कोई दस क्वेश्चन आपको करने होते हैं। हर एक क्वेश्चन तीन नंबर का होता है, इसका मतलब हर एक क्वेश्चन को आपको थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। तो इसका जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है अगर उसको देखें तो ये क्या है, name four fundamental tissues of the body. उसके बाद अगला पार्ट है इसका differentiate between the smooth and skeletal muscles. तो यहाँ पे जो हमारी बॉडी है उसके जो चार हमारे होते हैं फंडामेंटल टिश्यूज, उनके नाम आपको यहाँ पे लिखने हैं। साथ साथ में हमारा स्मूथ जो मसल्स हैं और जो स्केलेटल मसल्स हैं उनमें क्या अंतर होता है उसको आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन करना है। तो ये जो सब्जेक्ट है Human Anatomy and Physiology, इसको हम लोगों ने इस चैनल पे डिटेल में कंप्लीट कर रखा है। तो आप जब इसकी प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे आपको इन सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल जाएंगे। तो इस तरीके से, अ, आप वहाँ पे जा कर के अपने क्वेश्चन के आंसर यहाँ पे कलेक्ट कर सकते हैं। अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखें। अगला क्वेश्चन है हमारा define the term cardiac output, stroke, uh, volume and blood pressure. तो यहाँ पे कार्डियक वॉल्यूम क्या होता है, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है और ब्लड प्रेशर क्या होता है, उसको आपको शॉर्ट में थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन करना है। तो, अ, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में जाने से पहले इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, ये है draw a neat sketch of the human cell and label. तो यहाँ पे आपको जो ह्यूमन सेल है उसका एक साफ सुथरा स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है और उसके जितने भी ऑर्गेनेल हैं उनको आपको प्रॉपरली लेबल्ड करना है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जो सेल का स्ट्रक्चर है उसको अच्छे से ड्रॉ करके प्रैक्टिस कर लीजिएगा। उसके बाद में अगले क्वेश्चन को देखें, क्वेश्चन नंबर फोर। तो ये क्या है, write about the blood group. तो जो हमारे ब्लड ग्रुप है उनको आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन करना है। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो कि क्वेश्चन नंबर फाइव है, अगर उसके बारे में बात करते हैं तो ये है हमारा define hormones, name hormones of the anterior pituitary gland. तो हार्मोन्स क्या होते हैं उसको आपको शॉ-, शॉर्ट में यहाँ पे लिखना है और एंटीरियर पिट्यूटरी से कौन-कौन से हार्मोन सिक्रीट होते हैं उसको आपको यहाँ पे उनके नाम लिखने हैं। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। ये इन सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको प्लेलिस्ट में आसानी से, अ, अ, मिल जाएंगे। उसके बाद में अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। ये क्या है, classify the leucocyte with their function. तो ल्यूकोसाइट क्या होते हैं उनका क्लासिफिकेशन देना है और इसके क्या फंक्शन है उसको भी आपको शॉर्ट में यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। उसके बाद में अगर हम लोग अगले क्वेश्चन को देखें, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, draw a neat label diagram of the lymph node and state its two function. आपको जो लिम्फ नोड है उसका एक अच्छा सा डायग्राम आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है, जितने भी पार्ट हैं, अ, उनको अच्छे से लेबल्ड करना है और साथ-साथ में कोई दो फंक्शन हमारे लिम्फ नोड के आपको यहाँ पे राइट डाउन करने हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में जाने से पहले इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन को देखें, अग-, अ, अगला क्वेश्चन है हमारा explain the physiology of respiration. तो रेस्पायरेशन की जो प्रोसेस है वो किस तरीके से होती है, उसकी जो, अ, हमारी प्रोसेस है, फिजियोलॉजी है, उसको आपको यहाँ पे शॉर्ट में एक्सप्लेन करना है। ये, ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में जाने से पहले इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा question number nine, differentiate between the sympathetic and parasympathetic nervous system. तो हमको <coughs> आपको यहाँ पे जो सिंपैथेटिक और हमारा पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है उसमें क्या अंतर है उसको आपको शॉर्ट में यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, explain the role of insulin and glucagon in the body. हमारे बॉडी में इंसुलिन और ग्लूकेगॉन का रोल क्या होता है उसको आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन करना है। तो इसके बारे में भी हम लोगों ने अच्छे से बात किया है, प्लेलिस्ट में आपको इसका भी आंसर आसानी से मिल जाएगा। अगर शॉर्ट में कहें तो जो हमारा इंसुलिन है वो हमारे ब्लड में ग्लूकोज का जो लेवल है जब बढ़ता है तो उसको कम करने का काम करता है, और जो ग्लूकेगॉन है वो हमारे ब्लड में जब ग्लूकोज का लेवल एक नॉर्मल रेंज से कम होता है तो उसको बढ़ाने में हमें हेल्प करता है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन का भी आंसर यहाँ पे कर सकते हैं। और इसका जो अंतिम क्वेश्चन है वो है name different part of the male reproductive system with their function. तो आपको जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसके अलग-अलग जो पार्ट हैं उनको आपको यहाँ पे उनके नाम लिखने हैं, साथ-साथ में उनके क्या फंक्शन है उसको भी आपको शॉर्ट में यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। तो ये जो जितने भी क्वेश्चंस हैं उनके आंसर आपको हमारे Human Anatomy and Physiology की प्लेलिस्ट में आसानी से मिल जाएंगे। अगले पार्ट को देखें, पार्ट सी, तो ये इसमें टोटल सात क्वेश्चन दिए गए होते हैं। कोई भी छः क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना होता है, हर एक क्वेश्चन पाँच नंबर का होता है। इसका मतलब ये पार्ट टोटल थर्टी नंबर का होता है। तो इसमें जो आज हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, define skeleton, name the bones of axial and जो अपेंडिकुलर स्केलेटन। तो यहाँ पे स्केलेटन सिस्टम क्या होता है उसकी जो डेफिनेशन है उसको आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन करना है। साथ साथ में हमारा जो एक्सियल और होता है अपेंडिकुलर स्केलेटन उसके जो अलग-अलग बोन्स हैं उनके नाम आपको यहाँ पे लिखने हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में जाने से पहले इसको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। अगले क्वेश्चन को देखें, अगला क्वेश्चन है हमारा describe the process of blood coagulation, name the factor which accelerate and retard blood clotting. तो यहाँ पे जो हमारा ब्लड के कोगुलेशन की प्रोसेस है उसको आपको डिस्क्राइब करना है, साथ साथ में उन फैक्टर्स के नाम लिखने हैं जो कि हमारे ब्लड के कोगुलेशन को या तो बढ़ाते हैं या हमें घटाते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। तो इस तरीके से ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको एग्जाम में जाने से पहले अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। इन सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको हमारी प्लेलिस्ट में आसानी से मिल जाएंगे। अब हम लोग अगले क्वेश्चन को देखें, ये क्या है, describe the structure and function of skin with neat label diagram. तो जो हमारी स्किन है उसका स्ट्रक्चर और फंक्शन को डिस्क्राइब करना है और उसके साथ साथ में उसका एक अच्छे से डायग्राम भी आपको साफ सुथरा डायग्राम यहाँ पे बनाना है। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन को देखें, name the valves and chambers of human heart, explain the cardiac cycle. तो हमारा जो ह्यूमन हार्ट है उसके जो अलग-अलग वॉल्व्स हैं और चैम्बर्स हैं उनको आपको एक्सप्लेन करना है, उनके जो नाम हैं उनको आपको यहाँ पे इंडिकेट करना है, और जो हमारी टोटल कार्डियक साइकिल होती है उसको आपको यहाँ पे प्रॉपरली एक्सप्लेन करना है। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन नंबर फाइव, ये क्या है, describe the प्रोसेस ऑफ यूरिन फॉर्मेशन। तो यूरिन के फॉर्मेशन की जो प्रोसेस है, जो कि हमारे जो नेफ्रॉन है उसके थ्रू होता है, उसकी प्रोसेस को आपको प्रॉपरली अच्छे से डिस्क्राइब करना है। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन को देखें, क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये है define reflex action, describe the basic वो component of the reflex arc which with label diagram. तो यहाँ पे रिफ्लेक्स एक्शन क्या होता है उसको आपको जो है वो डिफाइन करना है, और जो हमारा रिफ्लेक्स आर्क है उसके जो अलग-अलग बेसिक कंपोनेंट है उसको आपको डायग्राम के साथ में प्रॉपरली डिस्क्राइब करना है। तो <clears throat> ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में जाने से पहले इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। और आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो है name the organs of the digestive system, give the composition and function of the gastric juice. तो जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है उसके जो अलग-अलग ऑर्गन्स हैं उनके नाम आपको यहाँ पे इंडिकेट करना है। साथ-साथ में जो हमारा गैस्ट्रिक जूस होता है उसमें जो अलग-अलग कंपोनेंट हैं उनके क्या फंक्शंस होते हैं और उनका क्या कंपोजिशन है उसको भी प्रॉपरली आपको अच्छे से एक्सप्लेन करना है। तो ये सारे क्वेश्चन हम लोगों ने पहले भी बात कर रखा है, जब आप हमारी प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पे आपको इसके भी आंसर प्राप्त हो जाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना आप बिल्कुल भी ना भूलें। और आप लोगों को एग्ज़ाम के लिए best of luck. Thank you.